Hello friends, welcome to TEACHER'S EMPIRE। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम फिर से डिस्कस करेंगे प्रवक्ता स्क्रीनिंग के फर्स्ट पेपर को। आज हम इसका कम से कम हिंदी, साइंस, ज्योग्राफी और हिस्ट्री ये सभी पार्ट आज हम कवर करने जा रहे हैं। TEACHER'S EMPIRE सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आपके सामने mcq लाया है। तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। ठटेरा शब्द का लिंग परिवर्तित कीजिए। ऑप्शंस आपको दिए गए हैं ठटेरी, ठटारी, ठटेरिन या ठटेरिनी। इसका जो सही आंसर है ठटेरिन इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने है, कृष शब्द का विलोम शब्द क्या है? ऑप्शंस आपको दिए गए हैं सुंदर, सुहाना, हष्ट-पुष्ट या कमजोर। जो कृष शब्द है आपने उसका विलोम शब्द बताना है। मैं आपको बता दूं, हिंदी जो है आपके प्रवक्ता की स्क्रीनिंग के एग्जाम में 20 मार्क्स की आती है और ये 20 मार्क्स में अगर आपको शब्द, तत्सम, तद्भव ये सभी चीज़ें क्लियर हैं तो आपके सिलेबस में ये आपको पूरे 20 मार्क्स दे जाएगी। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी हष्ट पुष्ट इस क्वेश्चन का सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने है। जो क्वेश्चन नंबर थ्री है वो आपका विज्ञान आदि सेक्शन से लिया गया है, जहाँ पे आपका जनरल स्टडी में सामान्य विज्ञान लिखा गया है सिलेबस में। तो क्वेश्चन है आपका, कुछ पदार्थ गर्म करने पर सीधे ठोस रूप से गैस बन जाते हैं, इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? ऑप्शंस आपको दिए गए हैं रासायनिक संलयन, भापास्वन, ऊर्ध्वपातन या ऊर्जा परासन। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। मैंने आपको पहले भी बताया था TEACHER'S EMPIRE के प्रवक्ता स्क्रीनिंग के बैच चल रहे हैं, जिसे भी एडमिशन लेना होगा वो इस नंबर पे कॉल करके यानी seven nine zero double six three six eight five पे कॉल करके अपना एडमिशन अभी सिक्योर करा सकता है। ये जो बैच होगा वो हमारा 25 अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है। वैकेंसी आपको जल्दी ही देखने को मिलेंगी। ठीक है, बढ़ता हूँ मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से विद्युत ऊर्जा यानी क्वेश्चन आपको दिया गया है ध्वनि ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण का उदाहरण कौन सा है? आपने बताना है माइक्रोफोन, लाउड स्पीकर, सितार या डायनेमो। यानी आपको इनमें से कौन सा ऐसा लगता है जो कि ध्वनि ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण करता है? इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ई यानी माइक्रोफोन इसका सही आंसर है, जो कि ध्वनि ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण करता है। ये क्वेश्चंस आपको लूसेंट अगर आपने डिटेल में पढ़ी होगी तो उसी के बीच में आपको इसका आंसर मिल जाएगा। बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। उम्मीद है आप वीडियो को लाइक भी करेंगे क्योंकि इन चीज़ों में इस क्वेश्चंस के कलेक्शन में बहुत सारी मेहनत भी लगती है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है, वाष्पन प्रक्रिया एक रासायनिक प्रक्रिया है, भौतिकी प्रक्रिया है, जैविकी प्रक्रिया है या इनमें से कोई नहीं। ध्यान दीजिएगा, जो आपका वाष्पन प्रक्रिया है यानी जो आपका वेपोरेशन प्रोसेस है उसको एक भौतिकी प्रक्रिया के अंदर रखा गया है। और ये क्वेश्चन आप इसमें जरा भी कंफ्यूज नहीं होंगे क्योंकि आयोग एक बार इसका आंसर भौतिकी यानी फिजिकल आयोग ने मान लिया है। अगर मैं इसकी जैव भौतिकी यहाँ पे आंसर दिया होता तो शायद इसका आंसर जैव भौतिकी होता, लेकिन ऑप्शंस में आपको भौतिकी और जैविकी दोनों अलग अलग दिए हैं, इसलिए वाष्पन एक भौतिकी प्रक्रिया है। ये आपका एनसीईआरटी का एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट है जहाँ से सामान्य विज्ञान का मतलब होता है आपको सामान्य विज्ञान की जानकारी होनी चाहिए। इसलिए आप वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, जिस हिसाब से आपके लाइक होगी वो आपकी अटेंडेंस दिखाएगी, उसी हिसाब से मैं नंबर ऑफ क्वेश्चन भी बढ़ाते जाऊँगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने है, वाष्पन की प्रक्रिया जो उत्पन्न होती है, वाष्पन की प्रक्रिया से उत्पन्न होती है। ऑप्शन है आपके सामने, गर्मी उत्पन्न होती है, ठंडक उत्पन्न होती है, ताप में वृद्धि होती है या कोई नहीं। इससे पहले वाला क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में पूछा गया था, इसलिए मैं उसी टॉपिक से रिलेटेड आपके अदर क्वेश्चन भी लाया हूँ। तो ऑप्शन आपका बी सही होगा यहाँ पे, यानी जो जब वाष्पन की प्रक्रिया होती है उसके बाद वहाँ से ठंडक उत्पन्न होती है। ये जो बेसिक से क्वेश्चन है यही आपको एक मार्क्स दिलाएंगे और आपका बहुत बड़ा सेक्शन चालीस नंबर का सेक्शन जो कि जीएस कवर कर रहा है उसको भी आपने ध्यान रखना है। बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन है, उत्तराखंड में मिष्टी ताल के नाम से जाना जाता है। उत्तराखंड भी आपके सिलेबस में है, जो कि काफ़ी एक अच्छा और स्कोरिंग टॉपिक माना जाता है प्रवक्ता स्क्रीनिंग के एग्जाम में। तो उत्तराखंड में मिष्टी ताल के नाम से हम लोग किस किस ताल को जानते हैं? ऑप्शन ए दिया गया आपका नैनीताल, रूपकुंड, सात ताल या निम्नलिखित में से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है रूपकुंड को हम लोग उत्तराखंड में मिष्टी ताल के नाम से जानते हैं। इसका सही आंसर होगा option number B Roopkund. Question number eight आपके सामने है, पुष्पावती नदी का संबंध किससे है? ऑप्शन ए आपको दिया गया है राजाजी पार्क से, गंगोत्री पार्क से, फूलों की घाटी से या रानीखेत से। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, फूलों की घाटी से पुष्पावती नदी का संबंध है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, मैंने आपको अभी तक हिंदी के दो क्वेश्चन करा दिए, इसके बाद मैंने साइंस के भी करा दिए। अब मैं आ रहा हूँ हिस्ट्री में। एकमात्र व्यक्ति जिसके द्वारा अकबर के दीन ए इलाही धर्म को अपनाया गया था वो कौन है? ऑप्शंस आपको दिए गए हैं हेमू, अबुल फजल, शिवाजी शाह या महेश दास। इसका सही आंसर है महेश दास। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक ही व्यक्ति था जिसके द्वारा अकबर के दीन इलाही धर्म को अपनाया गया था। अकबर का जो दीन इलाही धर्म था वो ये कहता था कि सभी धर्म एक समान है और सभी धर्म के लोगों को इस धर्म को ज्वाइन करने की स्वतंत्रता थी। इस चीज़ को आप कोर्स में भी आप डिटेल में समझ सकते हैं। कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप इस नंबर पर फ़ोन करें या आप व्हाट्सएप करें। पच्चीस अक्टूबर से आपके बैच स्टार्ट होंगे। दो हज़ार रुपये इसकी मात्र फीस रखी गई है। बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। आपका टाइम कम से कम वेस्ट हो, इसलिए मैं इस वीडियो को जल्दी से जल्दी खत्म करने की कोशिश करता हूँ। क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने है, महात्मा बुद्ध की मानव रूप में मूर्तियों का निर्माण किस काल में आरंभ हुआ? ऑप्शंस आपको दिए गए हैं गुप्त काल में, कुषाण काल में, सल्तनत काल में या आधुनिक काल में। इसका जो सही आंसर है कुषाण काल इसका सही आंसर होगा। वो बात अलग है कि गुप्त काल में भी बुद्ध का प्रभाव देखने को पूरा पूरा मिला था। अब इस चीज़ को डिटेल में पढ़ने के लिए आपको मैं कोर्स में सभी चीज़ें बताऊंगा, तो इसलिए इस क्वेश्चन का आपने क्लियर कट आंसर याद रखना है कि बुद्ध की मानव रूप में मूर्तियों का निर्माण कुषाण काल में प्रारंभ हुआ था। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने है, कावेरी डेल्टा कहाँ स्थित है? ये आपका ज्योग्राफी से क्वेश्चन है, यानी भूगोल से आपका क्वेश्चन लिया गया है। गुजरात में, तमिलनाडु में, मध्य प्रदेश में या अहमदाबाद में? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तमिलनाडु में कावेरी डेल्टा स्थित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, ट्वेल्थ क्वेश्चन है, ब्लैक माउंटेन कहाँ स्थित है? आपके अगर आप ज्योग्राफी के सिलेबस में देखेंगे तो उसमें लिखा है कि आपको वैश्विक भूगोल की भी सामान्य जानकारी होनी चाहिए। तो विश्व भूगोल में आपने कोई मैप याद नहीं करने हैं, ऐसी जो बेसिक बेसिक चीज़ें हैं उनको आपने अच्छे से पढ़ना है। तो ब्लैक माउंटेन कहाँ स्थित है? यूएसए में स्थित है, कनाडा में स्थित है, नॉर्वे में स्थित है या स्विट्जरलैंड में स्थित है? इसका सही आंसर है यूएसए में स्थित है। ठीक है, अब मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछ रहा हूँ जो कि आप मुझे कमेंट बॉक्स में उसका आंसर देंगे। जो आपका नियाग्रा जलप्रपात है, ठीक है, जो आपका नियाग्रा जलप्रपात है वो कहाँ स्थित है?
आंसर हो सकता है इन्हीं ऑप्शंस में हो। आपने मुझे कमेंट बॉक्स करके बताना है कि जो नियाग्रा जलप्रपात है वो है कहाँ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूँ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यूनेस्को की स्थापना कब हुई? अब ये क्वेश्चन मैं क्यों लाया हूँ, बहुत सारे बच्चों को डाउट होगा कि ऐसे क्वेश्चन क्यों ला रहे हैं बेसिक से क्वेश्चन। मैं आपको बता दूं, आपके सिलेबस में एक वहाँ पे दिया गया है कि आपसे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों और राष्ट्रीय संगठनों के बारे में सामान्य जानकारी भी पूछी जाएगी। अगर आप सामान्य दिन का सिलेबस अगर आप अच्छे से देखेंगे तो आपको उसमें ये चीज़ें दिखेंगी। पिछली बार मैंने इंटरपोल वाले संगठन का आपसे पूछा था, इस बार मैं यूनेस्को इस बार मैं आपके लिए यूनेस्को को उठा के लाया हूँ। तो यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी? 1955 में, 1945 में, 1948 में या 1969 में? इसका जो सही आंसर है 1945 में यूनेस्को की स्थापना हुई थी, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। ठीक है, अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में यूनेस्को का पूरा नाम और अभी वर्तमान में यूनेस्को में कितने सदस्य हैं वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। छोटी छोटी वीडियो है और आप जैसे ही इसको लाइक करेंगे, जितने आपके नंबर ऑफ लाइक्स बढ़ते जाएंगे उतने ही मेरे नंबर ऑफ क्वेश्चन भी बढ़ते जाएंगे। उम्मीद है आप वीडियो को शेयर भी करेंगे। और पच्चीस अक्टूबर के पच्चीस अक्टूबर को हमारी पहली क्लास होगी जो कि आपके प्रवक्ता स्क्रीनिंग का पहला बैच है। तो इसलिए उम्मीद है कि आप लोग भी इसमें पूरा सपोर्ट करेंगे और आप लोग इसको जल्दी से जल्दी ज्वाइन करेंगे। Thanks for watching this video. Thanks Teacher Empire.